क्या आपने ध्यान दिया है कि जब आप किसी के साथ बात कर रहे होते हैं तो आप असल में उनकी बात सुन रहे होते हैं या फिर आपके दिमाद में ये चलता रहता है कि अब मुझे क्या बोलना है अकसर ऐसा देखा गया है कि जब कोई conversation दो रहा होता है तो जो बोलने वाला है उसकी बात खतम हो भी नहीं पाती कि सामने वाला अपनी बात कहने लग जाता है हम पहले सुनना नहीं चाते हैं हम सिर्फ अपनी बात सुनाना चाते हैं हमें लगता है हमारी बात ही सबसे सही है जो हमारे सामने बैठा है उसके opinion का कोई माइने नहीं है अगर आप चाते हैं कि किसी भी conversation को meaningful बनाया जाए उसमें से कुछ सीखने को मिले उसमें से कुछ समझने को मिले और कुछ नहीं भी तो आपको अपना maturity level पता चले तो ज़रूरी है कि सामने वाले को अपनी बात पूरी करने दी जाए उसकी बात खतम होते ही फिर आप अपनी बात कहिए turns लीजिए एक के बाद एक कहिए अगर सब लोग एक दूसरे के ऊपर बोलते रहेंगे तो उस conversation का कोई मतलब नहीं लिकलता एकदम meaningless conversation हो जाता है और आपके हाथ कुछ भी नहीं आता ना आपको किसी की कोई बात समझाती है ना आप अपनी ही बात किसी को समझा पाते हैं बहुत जरूरी है कि पहले सामने वाले को समझा जाए और फिर उसके बाद अपनी बात समझाई जाए थोड़ा सा patience चाहिए इसके लिए और थोड़ी से समझदारिये मुझे उम्मीद है आपके पास ये दोनों हैं है ना